प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए घर बैठे mobile से आवेदन कैसे करते हैं, तो दोस्तों आज के वीडियो में आप लोग यही जानने वाले हैं, तो वीडियो में हमारे साथ बने रहें। तो सबसे पहले आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप डायरेक्ट इस पेज पर यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, सबसे पहला आधार का, दूसरा वेसरल आईडी का। तो अगर आपके पास आधार कार्ड है तो सिंपली आप आधार कार्ड के पास एक आइकन दिखाई दे रहा है, सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे और नीचे यहाँ पर प्लीज़ एंटर आधार नंबर पर यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डाल देना है। नेम अस पर आधार, जो आपके आधार कार्ड पर आपका नाम लिखा हुआ है वो नेम यहाँ पर आपको फिल कर देना है। उसके बाद में ऊपर के लिए स्क्रॉल अप करेंगे, यहाँ पर आपको कंसेंट दे देना है कि क्लिक here to जो लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको एक कंसेंट दे देना है। उसके बाद में नीचे चेक का एक बटन आपको दिखाई दे रहा है, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने नेक्स्ट इंटरफेस जो है वो खुलकर इस प्रकार से चला आएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले आपको अपना स्टेट यानी राज्य का नाम यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। सिंपली आप सिलेक्ट स्टेट पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आप जिस भी राज्य से रहते हैं, जिस भी स्टेट में रहते हैं, उस स्टेट को यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में दूसरा ऑप्शन से आपको यहाँ पर मिलता है कि सिलेक्ट डिस्ट्रिक्ट, तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट डिस्ट्रिक्ट के वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपको अपने ज़िले का नाम यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। नीचे यहाँ पर सिलेक्ट सिटी आपका यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर भी आपको अपनी सिटी का नाम सिलेक्ट कर लेना है। क्या आप इस योजना के क्षेत्र या विकास क्षेत्र से हैं तो आपको यस या नो पर क्लिक कर देना है। अगर आप उसी जिस योजना के क्षेत्र से अगर विकास क्षेत्र से रहते हैं तो यस कर देंगे, वरना इसको नो सिलेक्ट रहने देना है। योजना का क्षेत्र विकास क्षेत्र यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में ऊपर के लिए स्क्रॉल अप करेंगे, यहाँ पर आपका नाम जो है परिवार के मुखिया का नाम यहाँ पर आपको लिखा रहेगा। उसके सामने आपको यहाँ पर जेंडर का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको अपना जेंडर सिलेक्ट कर लेना है कि मेल है या फीमेल। अगर आप मेल है तो मेल सिलेक्ट करेंगे, फीमेल है तो फीमेल सिलेक्ट कर लेंगे। आपको अपने पिता का नाम यहाँ पर डाल देना है कि पिता का नाम यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद में अपने परिवार की मुखिया की आयु यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद में आपका परमानेंट स्थायी पता अगर सेम है तो इसको यहाँ पर कंसेप्ट दे देंगे। उसके बाद में ऊपर के लिए स्क्रॉल अप करेंगे। जैसे आप ऊपर के लिए स्क्रॉल अप करेंगे तो आपको उसके बाद में आपको अपना मकान नंबर यहाँ पर आपको दे देना है। उसके बाद में गली का नाम आपको यहाँ पर लिख लिख देना है, गली या मोहल्ले का नाम। उसके बाद में शहर या गांव का नाम आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। उसके बाद में आपको फिर से अपने राज्य का नाम यहाँ पर अपना आपको सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट स्टेट पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका जो भी स्टेट होगी वो सारी स्टेट आपके यहाँ पर आ जाएंगी। आपको अपनी स्टेट को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में नीचे यहाँ पर आपको ज़िले का नाम मिलेगा, सिंपली आप सिलेक्ट डिस्ट्रिक्ट पर क्लिक करेंगे, आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेना है। फिर आपको अपना पिन कोड यहाँ पर डाल देना है, जो भी आपके आधार कार्ड के पीछे जो भी पिन कोड लिखा रहेगा वो यहाँ पर आपको फिल कर देना है।
उसके बाद में नीचे यहाँ पर आपको अपना यहाँ पर मोबाइल नंबर जो है वो फिलअप कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको सिलेक्ट मैरिटल स्टेटस पर अगर आपकी शादीशुदा है तो यहाँ पर आपको अपना शादीशुदा यहाँ पर सिलेक्ट कर देना है, या अभी आपकी शादी नहीं है, नहीं हुई है तो यहाँ पर आपको वो सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद में नीचे यहाँ पर आपका आधार नंबर यहाँ पर लिखा रहेगा, इसको यहीं से छोड़ देना है। नीचे यहाँ पर आपको सिलेक्ट आईडी टाइप पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आपको अपना voter ID card, ration card, driving licence, PAN card या आपका जो भी पासपोर्ट है वो यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। ऊपर के लिए इस स्क्रॉल अप करेंगे, यहाँ पर आपको नेम के सामने आपको नेम दे देना है, रिलेशन के सामने आपको संबंध जो भी है आपका वो यहाँ पर सिलेक्ट कर देना है। यहाँ पर जेंडर सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद में आयु, उसके बाद में आधार कार्ड नंबर, उसके बाद में कोई भी एक आपका पहचान पत्र जैसे ration card, voter ID card जो होता है और पैन कार्ड वगैरह यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में ऊपर के लिए स्क्रॉल अप करेंगे, नीचे यहाँ पर आपको धर्म का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से आपको अपना धर्म एक सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में जाति कास्ट यहाँ पर जनरल है, एस सी है, एस टी जो भी हो वो यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप विकलांग हैं तो यहाँ पर यस करेंगे, अगर आप विकलांग नहीं हैं तो यहाँ पर नो सिलेक्ट रहने देना है। ऊपर के लिए स्क्रॉल अप करेंगे, क्या आपके परिवार के पास भारत में कहीं अपना खुद का मकान है? अगर आपका खुद का मकान है भारत में तो यस तक सिलेक्ट करेंगे, वरना इसको नो पर सिलेक्ट करेंगे। मौजूदा मालिकाना हक, जहाँ पर आप मौजूद इस टाइम रह रहे हैं वहाँ पर आपका जिस घर में रह रहे हैं वो घर आपका खुद का है या रेंट पर लिया हुआ है या किराए पर लिया हुआ है, तो वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट हाउस पर क्लिक करेंगे और अगर आप रेंट पर रह रहे हैं, किराए पर रह रहे हैं तो रेंट को सिलेक्ट करेंगे। ऑनर पर रह रहे हैं तो ऑनर यानी खुद का आपका कच्चा मकान है तो आप ऑनर पर सिलेक्ट करेंगे। ऊपर के लिए स्क्रॉल अप करेंगे, यहाँ पर आपके परिवार की जितनी भी मासिक आय होगी वो मासिक आय यहाँ पर फिलअप करेंगे। मासिक आय में आप अपने पूरे परिवार की मासिक आय जो है वो बीस हज़ार से कम ही रखना, उससे ज़्यादा ना रखें। उसके बाद में यहाँ पर आपको कंसेंट को यहाँ पर आपको कंसेंट दे देना है। ऊपर के लिए स्क्रॉल अप करेंगे, नीचे यहाँ पर आपको एक कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है। कैप्चा कोड में आपको सेम वही कैप्चा कोड यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद में सेव सुरक्षित पर क्लिक करेंगे। जैसे आप सेव सुरक्षित पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आपको आपका प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए आपका फार्म है जो पूरी तरह से अप्लाई हो जाएगा और यहाँ पर आपको एक रेफरेंस नंबर मिल जाएगा। रेफरेंस नंबर मिलने के बाद आपको इसका प्रिंट आउट निकलवा लेना है। निकलवाने के बाद आप अपने प्रधान के यहाँ जमा कर सकते हैं। उसके बाद में आपके यहाँ पर एक साल के अंदर अंदर आपके मकान की जांच होने आएगी और उसके बाद में आपको प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ जो है वो पूरी तरह से मिल जाएगा। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक करना, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके कमेंट बॉक्स में जाकर जहाँ से मेरी वीडियो को देख रहे हैं उस जगह का नाम लिख देना।